साथियों, हमारे लिए Goa का अर्थ है G for governance, O for opportunities and A for aspirations. GOA governance के क्षेत्र में तो Goa देश के लिए एक मॉडल बनकर के उभरा है। प्रमोद जी को, उनकी पूरी टीम को, यहाँ के सभी कर्मचारियों को मैं हृदय से अभिनंदन करता हूं। आपने जो काम किया है वो मामूली नहीं है, अभूतपूर्व काम किया है आपने, क्योंकि मैं भी बहुत साल तक मुख्यमंत्री रह के आया हूं। मुझे मालूम है इस प्रकार की योजनाओं को नीचे तक ले जाना है तो कितना दम उखड़ जाता है। लंबे अरसे तक मुख्यमंत्री तक रहने के बाद मैं कह रहा हूं कि प्रमोद जी आपने अद्भुत काम किया है, आपकी टीम ने अद्भुत काम किया है। हमारे युवा मुख्यमंत्री केवल योजनाओं को शुरू करने की बात नहीं करते, बल्कि प्रमोद जी का लक्ष्य है Goa के संकल्पों को 100% पूरा करना। वैक्सीनेशन की अभी मैंने बात की, उसमें भी Goa 100%। स्वच्छ भारत मिशन में Goa में 100% कवरेज। जल जीवन मिशन के तहत Goa में 100% कवरेज। Goa ने बिजली पहुंचाने का काम भी 100% पूरा किया। जरूरतमंदों को मुफ्त राशन देने के मामले में भी Goa 100% है। इसी तरह Goa अब 100% रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट पर भी काम कर रही है। बहुत बड़ा काम है। दुनिया को जब पता चलेगा कि Goa 100% रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ गया है, विश्व के लिए अजूबा होगा और Goa की चर्चा दुनिया के हर कोने में होगी। ये काम प्रमोद जी कर रहे हैं। ये परिणाम है डबल इंजन सरकार में Goa के लोगों के बीच 100% सहयोग का। ये मिलकर किए गए प्रयासों का परिणाम है। मैं यहां के नागरिकों का भी अभिनंदन करता हूं कि आपने कोरोना जैसे ऐसे विपरीत कालखंड में भी प्रमोद जी के नेतृत्व में जो योजनाएं बनी उसको सफल करने में पूरा सहयोग दिया, भागीदारी की। आप सब भी अभिनंदन के अधिकारी हैं।